अगर आपका भाई प्रधान मंत्री होता तो तो क्या आप पतंग बेच रहे होते क्या फिर पेट्रोल पंपर अटेंडेंट क्या किसी गौशाला में हेलपर होते अगर आपका बेटा प्रधान मंत्री होता तो क्या आप लाइन में पैसे लेने के लिए खड़ी होती जरा सोचिए मैं विक्रम वजाज फिर एक बार लेकर आया हूँ खबरों के पीछे का रिसर्च और सच इस देश में परिवार में एक बंदा पॉलिटिक्स में जाए तो परिवार में दूर दूर तक सारे के सारे पैसो के धेर में खिलते हैं तबी आज हमारे पास हैं एक ऐसे नेता जो देश की सियासत की सबसे उची कुरसी पर बैठे हैं लेकिन उनका परिवार कैसी आम जिंदगी जी रहा है नरेंद्र मोधी के बड़े भाई सोम भाई मोधी खुद तो मानते हैं कि वो नरेंद्र मोधी के भाई हैं पर उन्हें पता है कि प्रधान मंत्री के लिए सिर्फ सवासो करोड देश पासियों में से एक है चोटे भाई पंकज भाई गुजरात सरकार के माहिती विभाग में साधारन सी नौकरी करते हैं दूसरे बड़े भाई अमरुद भाई एक प्राइवेट कमपनी में फिटर के तौर पर रिटायर हुए हैं आज भी उनके परिवार में से किसी ने एरोप्लेन अंदर से नहीं देखा मोधी जी के दूसरे छोटे भाई प्रहलाद मोधी एक फेर प्राइस शॉप चलाते हैं उनकी 95 साल की माता जी थी माता जी नोडबंदी के बाद पैसे निकालने के लिए खुद लाइन में खड़ी दिखी थी अब जब हम छोटे थे तो हमारा गुजाना करने के लिए बे अडोस पडोस के घरों में बरतन साब करना पानी भरना मज़ूरी करना आप कल्पना कर सकते हैं कि माने कितना कश्ट उठाय हो नरेद्र बोदी के चचेरे भाई अशोक भाई आट बाई चार फीट के किराय की दुकान में पतंग पटाके और नाश्टी बिचते हैं बड़े चचेरे भाई भरत भाई एक पेट्रोल पंपर अटेंडेंट हैं और उनकी पत्मी रमीला बहन वड़नगर के अपने चोटे से घर में ही खाने का सामान बेचती हैं मेरे देश वासियों, मेरे गर, परिवार, सब कुछ देश के लिए छोड़ा है तीसरे चचेरे भाई चंद्रकांथ एक गौशाला में बतोर हेलपर काम करते हैं चोथे चचेरे भाई अर्विन भाई एक स्क्राप डीलर है जबकि पाँचवे चचेरे भाई भोगिलाल ग्रॉसरी शॉप चलाते हैं चाचा कांतिलाल और जहनतिलाल रिटायट टीचर्स हैं जहनतिलाल की बेटी लीना की शादी एक बस कंड़क्टर से हुई है मतलब की देश के प्रदान मंत्री का जीजा एक बस कंड़क्टर है परिवार को मोदी जी पर बड़ा गर्व महसूस होता है लेकिन उन्होंने इस बात का कभी गलत इस्तमाल नहीं किया अब ज़रा सोचिए दूसरी तरफ है यूपी के मुलाइम सिंग यादव और अखिलेश यादव परिवार जो सत्ता की खींचतान में अपने स्टेट, अपने लोग, अपनी जिम्मेदारियां और अपना होश तक दूल चुके हैं गांधी परिवार जिसने अपने परिवार वाद से कितना बड़ा पॉलिटिकल इमपायर खड़ा किया और बिहार के लालू प्रसाद भी अर्बों खर्बों के घुटाले कर अपने खांगदान को माला माल करते आए हैं कश्मीर में भी लोगों का जो होना हो बो हो लेकिन अब्दुल्ला परिवार के एश और आराम में कोई कमी नहीं आई अब जरा सोचिए नरेंद्र मोदी ऐसे कैसे प्रधान मंत्री है जो इतने बड़े पत पर होने की बावजूद अपने परिवार के लिए कुछ नहीं करते हैं क्यों? जवाब साफ है ये पच्चिस-पचास लोग नहीं बलकि सवा सो करोड भारतिये ही उनका परिवार के जरा सोचिए क्या देश को ऐसा निस्वार्थ प्रधान मंत्री कभी मिला है? क्या तो कभी मिलेगा? ये जरा सोचिए जरा सोचिए